अगर आप लोग जानते हैं किसी भी मिटीरिल की जो रिजिस्टिविटी होती है वो टेंपरेचर डिपैंडेंट होती है कि अगर आप लोग किसी मिटीरिल का टेंपरेचर इंक्रीज करते हैं तो उसकी जो रिजिस्टिविटी है वो भी इंक्रीज करती है लेकिन अगर इसके रिवर्स प्रॉसेस में देखा गया कि अगर हम किसी सेपैसिविक मिटीरिल कुछ ऐसे मिटीरिल भी एग्जिस्ट करते थे अगर हम लोग उनका टेंपरेचर डिक्रीज करें तो उनकी रिजि मिटीरिल की रिजिस्टिविटी खतम हो जाती है जिरो की एकल हो जाती है तो वो एक परफेक्ट कंड़क्टर के तौर पे बिहेव करता है उसमें इनर्जी लॉसस जो हैं वो जिरो होंगे अगर आप लोगों ने उस टाइप आप मिटीरिल में एक बार करंट को इस्टैबल होने के बाद करंट इस्टैबलिश होने के बाद अगर आप लोग उसमें से जो एक्सटरनल पुटेंशल डिफरेंस है उसको रिमूग कर देते हैं तो उसमें इन फाइनाइट टाइम तक के लिए करंट फ्लो करता रहेगा और ऐसे मिटीरियल जिनके टंपरेचर डिक्रीज करने से अगर रिजिस्टिविटी एक पालिटिक्लर टंपरेचर पे जिरो के इक्वल हो जाए वो परफेक्ट कंड़क्टर बन जाएं उनको हम लोग नाम देते हैं स्टूडेंट सूपर कंड़क्टर का तो आग का हमारा टॉपिक है सूपर कंड़क्टर दा मिटीरियल्स ह इनकी रिजिस्टिविटी बिलो दा सर्टिन टंपरेचर जिरो के इक्वल हो जाए और कॉल दिस सूपर कंड़क्टर आप लोग उनको नाम देते हैं सूपर कंड़क्टर का and that particular temperature corresponding to which the resistivity becomes equal to zero is set to be a critical temperature ऐसा temperature जिस temperature पे student जा जिस temperature से blow जो है resistivity specific material की zero के equal हो जाए उसको आप लोग critical temperature का नाम देते हैं तो इसको define करते हैं the temperature blow which the resistivity of a material becomes equal to a zero is called or is known as a critical temperature ऐसा temperature student जिसके blow किसी material की resistivity zero हो जाएगी mean वो super conductor बन जाएगा जिस temperature पे एक material super conductor बन जाएगा it means that उसकी resistivity zero के equal हो जाएगी उस temperature को आप लोग नाम देंगे critical temperature का इसको tc से represent करते हैं अगर हम लोग graphical expressions देखें graph between resistivity and temperature तो देखें जरा कोड़ से student यहां से लेकर यहां तक हमें एक linear line से मिल रही है linear line मिल रही है कि यहां पे जो temperature और resistivity है across this lines both are directly proportional to each other कि जैसे जैसे आप लोग temperature increase करते हैं resistivity increase होता है या आप लोग temperature को decrease करें तो resistivity में decrease आ रहा है it means that proportionality है between resistivity and temperature लेकिन एक particular temperature पे पहुंचने पे sudden जो है ना इस particular temperature पे sudden जो है resistivity zero होगी है it means that यह कौँ सा temperature है यह TC temperature है critical temperature है और यहां पे जब resistivity zero होगी है वो particular material जो है वो super conductor में convert हो चुक है तो सबसे पहले जो first super conductor था student वो हमारे पास in 1911 Camerling Arnes ने यह जो है ना super conductor को invent किया था उसने observe किया कि mercury को अगर at a certain temperature that's equal to 4.2 Kelvin जो mercury है student वो एक उसका जो resistivity है वो sudden zero के equal हो जाता है जो कि approximately equal है minus 269 Celsius के इस temperature पे observe किया गया कि जो mercury है उसका resistivity vanish हो जाता है zero के equal हो जाता है it means that जो mercury है वो behave करता है as a super conductor similarly अगर हम लोग next कुछ materials की बात करें उसमें aluminium है aluminium का critical temperature student जो observe किया जाता है वो है 1.18 Kelvin approximately equal to minus 271 Celsius जो student अगर आप लोग mercury की बात करें या aluminium material की बात करें दोनों cases में जो temperature है minus 269 Celsius and respectively minus 271 Celsius it means that these are the very low temperature Celsius में minus 271 और minus 269 Celsius यह बहुत कम temperature है minimum temperature है absolute temperature के equal है similarly for 10 के लिए अगर हम लोग बात करें 10 material के लिए इसके लिए critical temperature student हमारे पास आ रहा है 270 Celsius बनेगा यह क्योंकि यह हमारे पास 3 उसमें से minus हो जाएगा 270 में से 273 में से तो यह हमारे पास temperature होगा 10 का critical temperature and similarly lead की अगर हम लोग बात करें lead का critical temperature तो है student लोग हो जाता है COL है AND similarly lead Г簡 यह minus 266 Celsius पे most Health in temperatures नहीं materials की resistivity 0 के Jake क लोग घाटी है इसमें करंट आप लोगों ने एक बार इस्टैबलिश करवा दिया है तो इन फाइनाइट टाइम तक के लिए इन में करंट फ्लो करता रहेगा मीन पावर डिसीपेशन इन सूपर कंड़क्टर जो है न स्टूडेंट वो जिरो के एक्वल होता है कोई पावर लॉसेज वहाँ पे नहीं होते लेटर ओन अगर हम लोग बात करें यह जितने भी सूपर कंड़क्टर थे यह लोल टेंपरेचर सूपर कंड़क्टर हैं यह टेंपरेचर एटेंज करना हमारे लिए काफी मुश्किल है यह माइनस टू सिक्स्टी या टू सिक्स्टी सैल्सियस की रेंज में जो टेंपरेचर यह बहुत काम ढ़ुता हैं बहुत तेंपरेचर लेटर ओन इन नाइंट्टी एटि इस्क्डन है ना सूम स्पैसिटल एक सैरमिक मृटिरियल को अबजार किया गया कि ये at high temperature as comparing to the minus 266 Celsius or minus 269 Celsius ठीक है इनके comparing high temperature पे super connector invent किये गए और उनका जो critical temperature था ceramic material जो specific थे उनका critical temperature 125 Kelvin था जो कि approximately equal है जाता है minus 148 Celsius अब ये जो ceramic materials जो super connector के तौर पे बेव का रहे हैं इनका temperature 125 Kelvin है जबके हम लोग बात करें mercury, aluminium, 10 hour lead की इनके temperatures बहुत काम है तो ये comparatively ये जो temperature है ये थोड़ा greater है means you can say that these are the high temperature super connectors mean high temperature super connector कैसे होगे इनके लिए हम लोग उने एक सकेल बना दिया कि ऐसे super connector जो specific value से जिनका temperature critical temperature ज़्यादा होगा वो high temperature हो जाएंगे और specific value से जिनका temperature काम होगा बिलो होगा उनको हम लोग नाम देंगे low temperature super connector का तो हम़र पास जहाँ पर high temperature super connectors the super connectors whose critical temperature is above the 77 Kelvin ऐसे super connector जिनका critical temperature 77 Kelvin से ज़्यादा होगा उनको high temperature super connector का नाम देंगे और ऐसे सुपर diameter जिनका critical temperature less than 77 Celsius लेस देन सॉरी 77 केलवन होगा और बिलो दा 77 केलवन होगा उनको हम लोग नाम देंगे लो टमप्रेचर सूपर कंड़क्टर्स का तो सुडेंट यह इसी तरह से आफ्टर 1886 लेटरों जो प्रेजन हमारे पास जो हाई टेमरेचर सूपर कंड़क्टर है वो इनवेंट हो है बाई प्रोफेसर Yau Lian Li तो कैमरे temperature की बात करें, वो है 163 Kelvin approximately equal to minus 110 Celsius, यह देखें, यह ceramic material से भी इसका temperature कदरे ज्यादा है, mean minus 110 Celsius पे यह वाला material जो है, बिहेव करेगा, with the zero resistivity, or you can say that, with the zero resistance, और यह super connector के तौर बिहेव करेगा, इस तरह से हम लोग बात करे रहे थे student के हमारे पास, यह बहुत ज्यादा super connector low temperature super connectors हैं, और चांद एक super connector हमारे पास high temperature super connector हैं, इसी तरह से यह expectations हैं, कि आने वाले कुछ years के अंदर हम लोग कुछ ऐसे super connector develop करेंगे, जो के room temperature पे जिनका resistivity जो है, वो vanish हो जाएगा, zero के equal हो जाएगा, तो इस तरह से अगर होता है, तो एक बहुत बड़ा इंकलाब होगा, हम room temperature पे super connector अगर develop करते हैं, तो हमारी बहुत ज्यादा जो power losses हैं, वो zero के equal हो जाएगी, और ये super connector जो होते हैं, student, आप लोग इनको perfect connector बोलते हैं, इनकी जो resistance offer होता है, या resistivity होता है, वो zero के equal होता है, इनमें आप लोग strong किसम का crunch हासल कर सकते हैं, इनको use करते हुए, और strong कि इसम का magnetic effect जो है, वो भी आप लोग observe कर सकते हैं, एक बार अगर आप लोगो ने इन super connectors के अंदर current को develop करवाया है, तो current जो है in finite time के लिए इनके अंदर flow कर सकता है, even that अगर आप लोग provided potential difference को remove भी कर दें, mean इसमें power losses ना होने के बराबर होते हैं, बनके यूं कहें, आप इसमे input बहुत small provide करेंगे, और जो आपका output है, वो maximum होगा, input के मकाबले में output जो है, वो greater होगा, next अगर हम लोग applications आप super connector की बात करें, तो first application हमारे पास आ रही है, MRI, MRI stands for magnetic resonance imaging, यह studentic के ऐसी technique है, जिसको हम लोग use करते हुए, हमारे internal parts of body जो है, उनकी imaging कर सकते हैं, उनको observe कर सकते हैं, कि उनमें खुदाराखासता अगर कोई defect है, आप उसे observe कर सकते हैं, secondly, levitation train है, यह fast train है, इस में भी super connector का इस्तेमाल किया जाता है, MRI में भी super connector का इस्तेमाल किया जाता है, यह single track train है, इसकी working के लिए भी super connector जो है ना, वो necessary है, similarly, powerful small motors जो है, आप कोई पास अ maximum चाहिए, current या magnetic field अगर आप लोग maximum हासिल करना चाहते हैं, आप लोग इस type की motors में super conductor का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि super connector जो है, उनमें जो hindrance है, resistance है, zero होता है, और आप इस case में जब super connector यूज़ करेंगे, तो आपके पास current या magnetic effect आप current जो है, maximum देखने को मिलेगा, और इस से आप लोग high power small motors को develop कर सकते हैं, तो आज का लेक्चर जो के student था, super connector पे, तो इसके साथ ही, Allah हाफिज,